ये खबरों की ओरुप करते हैं अभिनेता सुशान सिंग राजपूत की मौत की मामले में मंगलवार श्राम को NCB ड्रग डीलर की तलाश में दौर पहुंची NCB के अधिकारियों ने शहर के MIG इलाके में स्थित मल्टी फ्लाट नंबर 401 की तलाशी ली के फ्लाट हेमंत श्रा के नाम से है जानकारी के मताबिक हेमंत लंबे समय से इंदौर में ही रहता था कई साल पहले वो गोवा श्रिफ्ट हो गया था और उसने वहीं रहकर अपना सामराज पहलाया था NCB की इस कारिवाई से ये साफ हो गया कि ड्रग तसकरी के तार कहीं न कहीं इंदौर से जुड़े हुए है NCB ने किया था कि हेमंत शा इंदौर का मूल निवासी है और उत्तरी गोवा के बीच पर कई साल से ड्रग तसकरी का धंदा चला रहा है नौ मार्च को ड्रग पेडलर को गोवा से सुशान्त सिंग की मौत के मामले में गिरफतार किया गया आरुपी हेमंत शा सुशान्त सिंग राजपूत को ड्रग सप्लाई करता था गोवा की पड़जी कोट ने उससे 14 दिनों की इन्याई खिरासप में भेज़ किया था लेकिन पुलिस की लापरवाही से हेमंत इंदौर से परार हो गया था हेमंत शा का गोवा के ड्रग्स से डीलरों से कनेक्शन था वो वहां से ड्रग्स लाकर इंदौर की कई पेडलर को प्लग्ड कराता था कहा जाता है कि वो इंदौर का सबसे बड़ा ड्रग्स मगलर है उसके नीचे कई पेडलर काम करते हैं जो उसकी द्रग्स अलग-अलग लोगों को बेचते हैं